दोस्तों, शराब का सेवन सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है। ये मादक पेय न सिर्फ शरीर के इम्यूनिटी सिस्टम को कमजोर करती है, बल्कि लीवर और हार्ट की बीमारियों का भी आपको शिकार बनाती है। अब शराब एक नई समस्या का भी कारण बन रही है और ये खतरे की घंटी इसलिए है क्योंकि अब अल्कोहल ने सीधे हमारे दिमाग पर वार करना शुरू कर दिया है। तो शराब का अत्यधिक सेवन हमारे दिमाग में केमिकल लोचा कर रहा है। अक्सर आपने नशे में झूमते लोगों को देखा होगा। सोशल मीडिया पर भी ऐसे वीडियो वायरल होते रहते हैं। नशा उतरने के बाद ऐसे लोग फिर से सामान्य नजर आते हैं। सब में तो नहीं, लेकिन इनमें से कुछ लोगों को ये याद ही नहीं रहता कि नशे में उन्होंने क्या हरकत की थी। मेडिकल साइंस ने इसे ही अल्कोहल ब्लैकआउट का नाम दिया है। इस मामले, इसके मामले लगातार आ रहे हैं और तेजी से देखते हुए इस पर शोध भी चल रहा है। इसमें सामने आया कि ये समस्या युवाओं को तेजी से अपना शिकार बना रही है। अब बात करते हैं कि अल्कोहल ब्लैकआउट होता क्या है। दोस्तों, ब्लैकआउट को एक ऐसी समय सीमा से परिभाषित किया जा सकता है जब व्यक्ति ने क्षमता से अधिक शराब तो पी है और उसका नशा उतरा नहीं है और उसके बाद नशा उतरने तक उसे कुछ याद ही ना रहा हो। दरअसल ज्यादा शराब पीने की वजह से हमारे दिमाग का महत्वपूर्ण हिस्सा हिप्पोकैम्पस काम करना बंद कर देता है और ये वही हिस्सा होता है जो हमारी यादों को स्टोर करता है। अल्कोहल ब्लैकआउट पर शोध करने वाले अमेरिका के national institute of alcohol abuse के आरॉन वाइट के मुताबिक नशे की, की नशे में की गई हरकत या बात नशा उतरने के बाद याद न रहे तो ये ब्लैकआउट का संकेत है। या तो आप इसका शिकार हो रहे हैं या फिर हो चुके हैं। वह कहते हैं कि अल्कोहल ब्लैकआउट का असर सर्वाधिक तब दिखता है जब लोग अपनी क्षमता से अधिक शराब पी लेते हैं। ऐसे में उन्हें कुछ भी याद नहीं रहता। आरोन वाइट ने अपने शोध में एक हजार छात्रों को शामिल किया था। इसमें सामने आया कि शराब पीने के बाद छियासठ प्रतिशत से ज्यादा लोग आंशिक ब्लैकआउट का शिकार हुए हैं। अब इसके बाद ये जो केमिकल लोचा मैंने एक वर्ड यूज किया था, तो शराब पीने के बाद क्या ऐसा केमिकल लोचा हो रहा है कि ये सब समस्या सामने आ रही है। तो शराब के दिमाग पर पड़ने वाले असर पर हाइडलबर्ग यूनिवर्सिटी में भी एक रिसर्च की गई। इसमें शोधकर्ता ने बताया कि शराब में एथेनॉल होता है जो शरीर के अंदर पहुंचते ही खून में पूरी तरह से घुल जाता है। इंसान के शरीर में सत्तर से अस्सी प्रतिशत पानी की मात्रा है, इसलिए शराब का नशा एकदम से चढ़ने लगता है और दिमाग तक पहुंच जाता है। इससे न्यूरोट्रांसमीटर भी प्रभावित होते हैं। जब शराब का नशा दिमाग तक पहुंच जाता है तो वह दिमाग के न्यूरोट्रांसमीटरों को प्रभावित करना शुरू कर देता है। इसके कारण तंत्रिका तंत्र पर नकारात्मक असर पड़ता है और शराब पीने वाला भ्रम की स्थिति में चला जाता है। उसे समझ ही नहीं आता कि वह क्या और कैसे कर रहा है। इसलिए शराब पीने वाले लोगों का शरीर भी कांपने लगता है, आवाज लड़खड़ाने लगती है और पैर डगमगाने लगते हैं। जब शराब की मात्रा अधिक हो जाती है तो तंत्रिका तंत्र बिल्कुल काम करना बंद कर देता है और ब्लैकआउट के हालात बन जाते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आती है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।